नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करूँगा एक ऐसे कंपनी के बारे में जो देखा जाए तो एक आ, मतलब गवर्नमेंट कंपनी है और कंपनी उस सेक्टर का एक लीडर कंपनी है। जिस सेक्टर से मैं बिलोंग करूँगा मतलब बात करने वाला हूँ वो एक आ, मतलब power generate and distribute company है। तो इंडिया के नंबर वन इंडिया के number one power generate and distribute company है NTPC, जिसके बारे में बात करूँगा। आप कहेंगे सर नंबर वन तो NTPC नहीं है, नंबर वन और नंबर टू तो अदानी ग्रुप के कंपनी है। हाँ, आपके बात सही है, वो एक प्राइवेट कंपनी है और एक क्या है पीएसयू मतलब गवर्नमेंट कंपनी है। तो गवर्नमेंट कंपनी के हिसाब से देखा है तो नंबर वन पोजीशन में जो है NTPC. बहुत सारे लोग ये चीज़ मुझे पूछते रहते हैं सर NTPC का जो मेन मेजर जो बिजनेस का रेवेन्यूज आते हैं वो मतलब जितने सारे थर्मल पावर्स है उससे आते हैं। तो कोयला का सबसे ज़्यादा इस कंपनी का ज़रूरत होता है। तो कोयला से देखा जाए तो कंपनी के ऊपर क्या आ, इस कंपनी के ऊपर फ्यूचर में क्या होगा, फ्यूचर में अगर कोयला का जो डिमांड कम हो जाएगा और साथ ही साथ कोयला का आ, जो कोल का जो कार्बन डाइऑक्साइड जो बाहर आते हैं तो उससे बहुत धरती को प्रॉब्लम्स होता है। तो इसीलिए उसका भी बंद किया जाएगा तो फ्यूचर में क्या होगा, तो उसके लिए भी सॉल्यूशन कर चुके हैं इस कंपनी। तो उसी के बारे में डिस्कस करूँगा और कंपनी के टेक्निकली चार्ट पैटर्न आपको दिखाऊँगा। कंपनी एक शानदार लेवल टच किया है, अगर वो लेवल तोड़ता है तो फिर भी कौन सा नेक्स्ट लेवल रहेगा और अगर वो नहीं तोड़ता है तो कहाँ पे आ सकते हैं, तो उसके बारे में डिस्कशन करूँगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो कर लीजिएगा, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा। साथ ही साथ आप टेलीग्राम का लिंक जो है वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे सारे लिंक्स मिल जाएगा। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले कंपनी के बारे में बात करें तो कंपनी देखिए एक्चुअली NTPC जो है वो national thermal sorry national thermal power corporation नाम से ही जाना जाता है। इसका मतलब मैं पहले बता चुका हूँ सबसे ज़्यादा रेवेन्यू इस कंपनी को थर्मल पावर से ही आते हैं। कंपनी टोटल जो कैपेसिटी है 63,000 मेगावाट का टोटल कैपेसिटी है, 70 पावर प्लांट्स है। तो सोचिए कितना बड़ा प्रोजेक्ट कंपनी के ऊपर काम करते हैं, कितना बड़ा प्रोजेक्ट लेकर कंपनी बैठे हुए हैं। 70 पावर प्लांट मतलब सोचिए कितना बड़ा कैपेसिटी है। तो total out of total capacity है 83% कम्स फ्रॉम थर्मल पावर। मतलब मैं पहले ही बता चुका हूँ कंपनी का ज़्यादा से ज़्यादा कोल प्लांट के ऊपर ही ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी का रेवेन्यूज आते हैं। 83% कोल से ही आते हैं। तो सोचिए कोल का ही इसका मेन बिजनेस आप बोल सकते हैं। उसके बाद कंपनी देखा जाए तो फ्यूल प्लांट भी है जहाँ पे 10%, हाइड्रो पावर भी है जहाँ पे 5%, रिन्यूएबल एनर्जी है जहाँ पे 2%। कितना छोटा मतलब हिस्सेदारी रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर है। बहुत सारे लोगों को ये भी अ, सोच कर रखा है कि रिन्यूएबल एनर्जी फ्यूचर में ग्रोथ करेगा तो इस कंपनी भी ग्रोथ करेगा, तो उससे कई गुना ज़्यादा आगे चल चुके हैं अदानी का ग्रुप, साथ ही साथ टाटा ग्रुप भी, रिलायंस भी, तो सारे कंपनीज भी इसके ऊपर फोकस रखे हुए हैं। और अदानी तो टारगेट लेके रखा है इंडिया के नहीं वर्ल्ड के लार्जेस्ट रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर प्रोजेक्ट वो करेंगे। और तो आप कहेंगे सर क्या NTPC पीछे हट जाएंगे? ऐसे बिल्कुल भी नहीं, NTPC भी कैपेसिटी रखते हैं, कैपेबिलिटी रखते हैं इस प्रोजेक्ट के ऊपर। तो आपको इस कंपनी के बारे में इसीलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि देखिए थोड़ा सा सेफेस्ट जोन में और अच्छा खासा रेवेन्यूज तो कंपनी उतना ज़्यादा नहीं देते हैं, फिर भी कंपनी आपको सबसे जो बेस्ट पॉइंट आपको देता है वो है dividend, साथ ही साथ बोनस और स्प्लिट और बाईबैक, इस तरीके से चीज़ वो बार बार लेके आते हैं। तो यही एक एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है इस सारे कंपनीज के ऊपर। देखिए कंपनी कोई छोटा मोटा कंपनी मत समझ लेना, one lakh sixty six thousand nine hundred percent का total sorry nine one thousand one lakh sixty six thousand nine hundred के आसपास कंपनी का मार्केट कैप है। तो कंपनी कितने बड़े कंपनी है, तो देखिए बड़े कंपनी है, लोग इस कंपनी के ऊपर कितने इंटरेस्ट रखते हैं वो भी मैं आपको दिखा दूं। तो आप NTPC के डिटेल्स देखेंगे तो देखिए कंपनी ने हाई किए थे कब, थर्ड नवंबर 181 के आसपास, और अभी कितना चल रहा है 172 रुपीज़ के आसपास। इसका मतलब 52 वीक के हाई के आसपास है और उसको टच भी किया है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और इसका लो कब था, एक साल पहले 20 दिसंबर में 119, तो 119 से 181 तो अच्छा खासा एक रैली देखने को मिला। और ये नहीं सिर्फ कंपनी देखिए हर दिन में, हर दिन में कंपनी का डिलीवरी चेंज हो रहा है और वो भी अच्छा खासा डिलीवरी उठाया जा रहा है। देखिए अगर क्वांटिटी ट्रेडेड होता तो मैं छोड़ देता, अगर कंपनी में डिलीवरी उठाया जा रहा है तो कुछ ना कुछ तो पैसा होने वाला है, क्योंकि डिलीवरी देखिए 67% का डिलीवरी। आप कहेंगे सर इस डिलीवरी तो अ, कौन उठा रहा है? देखिए पब्लिक इतना डिलीवरी उठा नहीं सकते, उसके लिए बड़े-बड़े इन्वेस्टर की जरूरत होते हैं, जैसे एफ I S हो गया, जैसे डी I S हो गया, तो म्यूचुअल फंड कंपनी, बहुत सारे बड़े-बड़े प्लेयर्स होते हैं जो इस तरीके से डिलीवरी तब उठाते हैं जब कंपनी में ग्रोथ और पोटेंशियल जो दिखते है, मतलब दिखने को मिलता है। तो आपको मैं प्रीवियस कुछ डेटा दिखा दूं तो फर्स्ट दिसंबर, थर्टी नवंबर, ट्वेंटी नवंबर, ट्वेंटी एट नवंबर, तो हर डेटा देखेंगे तो 60, 63, 70% के आसपास आपको डिलीवरी रिपोर्ट देखने को मिलेगा। इसका मतलब कंपनी में लगातार लगातार एक ही रेंज बाउंड के ऊपर डिलीवरी उठाया जा रहा है। तो कंटिन्यूअसली इतना ज़्यादा अगर डिलीवरी उठाया जाएगा तो कंपनी में कुछ ना कुछ तो पॉजिटिव होने वाला है। तो मैं जरूर कहूँगा इस कंपनी के ऊपर फोकस रखने के लिए, क्योंकि कंपनी इंडिया के एक लार्जेस्ट कंपनी है पीएसयू सेक्टर में। तो कंपनी में खासियत क्या है, चलो वो मैं आपको बता देता हूँ। कंपनी में सबसे जो चीज़ मुझे अच्छा लगा, एक रीजनेबल पी रेशियो में देखने को मिला। कंपनी के बुक वैल्यू, कंपनी का current price same to same level में देखने को मिला। कंपनी का dividend यील्ड 4% के आसपास है। कंपनी ऐसे नहीं कि इनकम नहीं किया, 16,900 करीबन 17,000 का इनकम किया है, हाथ में कैश भी 17,000 के ऊपर है।
तो कंपनी का डेप्ट जो है 1.58 मतलब रुपीज़ के आसपास है, तो अच्छा खासा डेप्ट भी कंपनी लेके रखा। तो कंपनी के डेप्ट के परसेंटेज two lakh twenty three thousand के आसपास है। तो आप कहेंगे सर क्या इसी के पास सबसे ज़्यादा डेप्थ है? ऐसे बिल्कुल भी नहीं। अगर आप ध्यान से इसका कंपटीटर देखेंगे तो सबसे ज़्यादा डेप्थ अदानी के पास है। अदानी ग्रीन के पास सबसे ज़्यादा डेप्थ देखने को मिलेगा, साढ़े सात परसेंट, साढ़े तीन परसेंट के आसपास। तो इतना बड़ा डेप्थ वो लेके रखा है। तो NTPC का खासियत यही है कि कंपनी का मार्केट कैप टू सेल्स एकदम ठीक ठाक है। एक रुपया कमाने के लिए कंपनी को एक रुपया ही देना पड़ रहा है। तो कंपनी का सेल्स ग्रोथ बहुत तगड़ा है, प्रॉफिट ग्रोथ भी शानदार है। कंपनी के जो इन्वेंटरी डे है वो यहाँ पे डिस्कस किया नहीं गया है, मगर कंपनी का डेटोस जो डे है 75 डेज लग रहा है। मतलब कंपनी का प्रोडक्ट्स बेचने के बाद पैसा हाथ में 75 डेज में आ रहा है। तो कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करें तो कंपनी कंटिन्यूअसली खुद का प्रॉफिट को मेंटेन कर रहा है। ये सबसे बड़ी बात है कोई भी कंपनी के लिए, कंटिन्यूअसली प्रॉफिट को मेंटेन करना कोई आम बात नहीं है। कंटिन्यूअसली इसके ऊपर बहुत एफर्ट देना पड़ता है। तो हर साल कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ होता जा रहा है, ये भी एक खासियत है। तो इसीलिए देखिए कंपनी आपको रिटर्न भी देखिए कुछ नेगेटिव में नहीं दिया। हाँ, आप कहेंगे सर 10 साल 5 साल में 3% का रिटर्न इससे अच्छा होता तो मैं सेविंग बैंक में पैसा रखता तो इससे ज़्यादा इंटरेस्ट मुझे मिल जाता। तो हाँ, आपके बात सही है, मगर सेविंग अकाउंट में आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट नहीं देता जो इस कंपनी ने आपको दिया है। क्या बेनिफिट है? कंपनी आपको बोनस दिया है वन इस टू फाइव रेशियो का। साथ ही साथ कंपनी बाईबैक भी लेके आए थे एक बार। कंपनी dividend हर साल में 3-4 बार करके dividend देता रहता है। देखिए इस बार ऑलरेडी, अ, करीबन 7 रुपीज़ का dividend दे चुके हैं। तो ये एक्स्ट्रा बेनिफिट आपको पाने के लिए इस तरीके से कंपनी के ऊपर फोकस रखना है। तो देखिए इन्वेस्टर भी इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखा है अच्छा खासा। पहले 12% था, डीएस के पास 30% था, आज एफ ने भी स्टेक बढ़ा चुके हैं करीबन 15% के आसपास, डीएस ने भी साढ़े इकतीस परसेंट के आसपास स्टेक बढ़ा चुके हैं। पब्लिक देखिए छोटा सा माल उठा के रखा, अभी भी छोटा सा ही माल उठा के रखा है। प्रोमोटर के पास 54% होल्डिंग था, आज 51% होल्डिंग है। तो सारे चीज़ यही बताता है कि कंपनी में दम है। क्यों दम है? क्योंकि कंपनी का कैश फ्लो बहुत तगड़ी, मतलब तगड़ा परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिला। कंटिन्यूसली कंपनी का प्रॉफिट रेशियोज के हिसाब से कंपनी का कैश फ्लो भी मेंटेन हो रहा है। तो कैश फ्लो मेंटेन करना कोई आम बात नहीं, हमेशा मतलब उस तरीके से कैश फ्लो को मेंटेन करना कंपनी के लिए एक पॉजिटिवली साइन है। तो मैं कंपनी के चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो देखिए कंपनी का लॉन्ग टर्म चार्ट पैटर्न आपको दिखा दूँ। कंपनी जब से स्टार्ट हुआ तब से इसका फिगर आउट दिखा दूँ तो कंपनी का एडजस्टमेंट प्राइस हो गया था करीबन 60 रुपीज़ के आसपास। वहाँ से कंपनी हाई किया और हाई हुआ था करीबन ढाई सौ रुपीज़ के आसपास, दो सौ चालीस रुपीज़ के आसपास। वहाँ से कंपनी ने क्रैश किया, फिर से रिकवरी करने का कोशिश किया, मगर कोविड के सिचुएशन में इसका लो हो गया था करीबन करीबन 70 रुपीज़ के आसपास। मगर वहाँ से कंपनी ने देखिए क्या किया, कंटिन्यूसली जंप किया और हायर हाई हायर हाई बनाते गए और कंपनी ने हाई किए करीबन 185 रुपीज़ के आसपास, जो एक बड़ा सा एक रेजिस्टेंस और सपोर्ट के जोन के हिसाब से काम कर रहा है। मेरे हिसाब से यहाँ पे जो बिग रेजिस्टेंस है, बिग रेजिस्टेंस और बिग सप्लाई जोन, इसको मैं जरूर कहूँगा। ये लेवल कितना है, 202 रुपीज़ के आसपास। मगर आपको एक चीज़ में ध्यान, आपको हमेशा मैं बोल के आया हूँ, कोई भी बड़ा रेजिस्टेंस है वो आपको देखना है क्या वो रेजिस्टेंस के साथ साथ सप्लाई जोन भी है। तो यहाँ पे देखिए अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला, इसका मतलब ये सप्लाई जोन भी है और रेजिस्टेंस भी है। तो इस रेजिस्टेंस को तोड़ना पड़ेगा, उसके बाद जो हाई लेवल है 240 लेवल के आसपास, वो बहुत स्ट्रॉन्ग एक रेजिस्टेंस और सप्लाई जोन है। इसको मैं स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन क्यों करूँगा, क्यों कहूँगा, क्योंकि यहाँ से देखिए स्टॉक में किस तरीके से क्रैश हुआ है। जब ज़बरदस्त क्रैश होता है तो शार्प क्रैश होता है तो सोचना वो एक बिग सप्लाई जोन होते हैं। तो इस सारे लेवल को तोड़ेंगे तो एक अच्छा खासा मोमेंटम दिखेगा, अगर नहीं तोड़ा तो फिर से ये जो सब रेजिस्टेंस था यहाँ पे सपोर्ट बनेगा, तो सपोर्ट से रिटच करके वो फिर से वापस जा सकता है। तो ये मेरा एनालिसिस है, आप इस वीडियो को टोटली एजुकेशन पर्पस में जरूर लेना, आप एक बार रिसर्च करना उसके बाद निवेश करना। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करना, इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए।